क्या आपको सेक्स करने से पहले घबराहट होती है चिंता होती है कि मैं सेक्स कर पाऊंगा की नहीं मेरा लिंग में तनाव आएगा की नहीं यानि इन सौर्ट अगर में कहूं तो आपको पर्फॉमेंस एंजाइटी होती है दोस्तो इतने साल के क्लिनिकल प्रैक्टिस के दौर जो मैंने देखा है कि जो लोग यौन समस्या की सिकार होते हैं उनमें से 40-50% लोगों को performance anxiety होती है यानि इन लोगों को physically तोर पर कोई problem नहीं होती है इन लोगों का जनाइटो-urinary organ और sex organ जो होती है बिल्कुल perfectly काम कर रहा होता है सिर्फ इन लोगों का अंधर एक घबराहट हो है और जिसके कारण यह सोच यह डर एक बिमारी में तब्दिल हो जाता है तो दोस्तों आज इस वीडियो में आप लोगों को मैं performance anxiety के बारे में बताने वाला हूं और इस वीडियो का अंध में आप लोगों को मैं एक homeopathic medicine का नाम भी बताने वाला हूं जिसे आप यूज करक है तो इन problems को भी medicine एकदम जड़ से समाप्त कर देगी तो दोस्तों जब भी कोई बंदा का नया नया साधी होता है या फिर वो बंदा अगर कोई नया partner से मिल रहा होता है तो शुरुवाती दिनों में almost 50% लोगों में ऐसा होता है कि वो पूरी तरह 100% अपना performance दे नहीं पात है क्योंकि हम इंसान अगर कोई भी काम करते है तो उस काम का पहला दिन से ही हम लोग उसका 100% efficient के साथ हम लोग नहीं कर सकते हैं हम इंसान उस काम को धिरे-धिरे सीखते है तो सेम चीज यहां भी imply होता है तो कुछ लोगों को इस बात का idea होता है तो वो लोग tension नहीं लेते ह है लेकिन आप लोगों में से ऐसा बहुत लोग है जिनको idea के थोड़ी कमी होता है तो वो लोग जो है यहां ऊहां भटकते रहते हैं यहां वहां की गोलिया खाते रहते है जो जिसने जो बोल दिया वो करता रहता है और इससे क्या होता है कि जो problem आपको था ही नहीं वो problem सुन करने पर link में तनाव आ रहा होता है लेकिन जब भी वही बंदा अपना partner के पास जाता है तो उसको तनाव की कमी महसूस होता है धिला पर ना जाता है या फिर आने वाली मेडिसन खाएंगे तो उससे हमें बिल्कुल भी फाइदा नहीं होने वाला है आमुमान लोग यहीं पर गलतिया करते हैं लोग क्या करते हैं कि लोग जो है वीडियो देखकर आर्टिकल पढ़कर सिल्डेनाफिल सिट्रेट टैडलाफिल यह सब मेडिसन जो खाते रहता है लिंग में सब्कलाइ को बढ़ाने के लिए अब उसी जगह पर कुछ लोग घुमोंपर्थिक मेडिसन खाते रहते हैं यह सोच कर क्योंकि हो मतिक मेडिसन में भाया जाए अब इस तरह से मेडिसन खाने का कारण से क्या होता है कि आपका अंदर प्रोब्लम था ही न नहीं है और फिर भी अगर उस मेडिसिन को अगर आप खाये जाएंगे तो आपका अंदर वो प्रॉब्लम कुछ तक डेबलब हो सकता है बलकि 101 परसेंट आपको होगा ही और अब इस परफॉर्मेंस एंजाटी के लिए जो मेडिसिन का नाम में आप लोगों को बताने वाला और इस मेडिसिन को जैसे मैं आप लोगों को बता रहा हूँ अगर आप वैसे वैसे लेंगे तो आपको 101 परसेंट बेनिफिट होगा और आपको कोई एग्रावेशन भी नहीं होगा तो उस मेडिसिन का नाम है अर्जेंटम नाइट्रिकम मैं पिक्चर लगा देता हूं स्क की बार में खरिद लेना है स्टार्ट करेंगे आप अर्जेंटम नाट्रिकम सिखसे 2 बून सुभे दो बून साम को अफ टू फिंटीन डेस 15 दिन तक के लिए आप ऐसे लेंगे दो बून सुभे दो बून साम को डायर्ट टंग प्याब लेंगे जैसे ही 15 दिन हो जाता है त तो फिर आप जो है 60 दिन से अरजेंटम नाटीकम को 30 पोटेंसि में लेना स्टार्ट करिए। लेने का तरीका वही सेम अरजेंटम नाटीकम 30, दो बुंध सुभे, दो बुंध साम को, अप टू 15 डेस, 15 दिन तक के लिए आप Argentum Nitricum को ऐसे करके लिजे और जैसे ही आपका Argentum Nitricum को लेते हुए 15 दिन हो जाता है तो फिर आप Argentum Nitricum को स्टॉप कर दीजे और Argentum Nitricum को 200 में आप लेना स्टार्ट करिए लेकिन याद रखिए Argentum Nitricum 200 को आपको 15 दिन तक नहीं लेना है 15 डेस तक आपको नहीं लेना है सिर्फ 2 डोस आपको लेना है Argentum Nitricum 200 का 2 डोस 2 डोस मतलब 2 डोस आप 2 बुंद सुभे 2 बुंद साम को ऐसे करके भी आप Argentum Nitricum का 2 डोस ले सकते है या आज सुभे दो बुंद आपने लिया और कल सुभे आप दो बुंद लेंगे ऐसे करके भी आप दो डोस इसका complete कर सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे इस तरह से जैसे कि मैं आपको बताया अगर आप Argentum Nitricum को यूज करेंगे तो फिर आपको मेरे ख्याल से आपको एग्राव यदीक्टतीहिं नहीं है और इंकीस मिए आपको बताय हुएं मेडिसिन से बताय हुएं प्रोसेस अगर आपको फाय्दा नहीं होता है तो अगर इसको छोड़कर और भी ध्यरो मेडिसिन से जो की इस तरह के पर्फॉरमेंस एंजाइटी में काम आती है तो अगर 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 आपको कुई और मेडिसिन के जरुत पड़ेगी और जिसके लिए गर आपको यह एक क्लासिकल के पास जाकर अपना एक पूरा केस हिस्टी देंगे तो मेरे ख्याल से आपको वो जो मेडिसिन देंगे तो उससे आपका प्रॉब्लम जो है सौट आउड हो जाएगा तो दोस्तों यह था एक सौट वीडियो अबाट पर्फॉर्मेंस एंजाइटी और मैं उमिद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आएगी और मेरा ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए लापकर थाभित होगी सो थैंक्यों वेरी मच एंड हव गुड डे